मुस्लिम मलिक तेली समाज विकास समिति उत्तर प्रदेश के सभी पदाधिकारीगण और यहाँ पर मौजूद सभी मेरे सम्मानित साथियों, हम सभी साथी मुस्लिम मलिक तेली समाज विकास समिति का जो बैनर है उसके नीचे पूरे समाज को लेकर अपना एक काम कर रहे हैं मेरे साथियों। मैं अपनी बात एक शेर के माध्यम से शुरू करता हूं। दिल में दिल में आग लबों पे, दिल दिल में आग लगो, लबों पे गुलाब रखते हैं। दिल में आग लबों पे गुलाब रखते हैं, सब अपने चेहरों पे दोहरा नकाब रखते हैं। हम चिराग समझकर बुझ ना पाओगे, हमें चिराग समझकर बुझा ना पाओगे, हम अपने घरों में कई आफताब रखते हैं। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मैं आपको बताना चाहता हूं, हमारी मुस्लिम मलिक तेली समाज विकास समिति तीन मुद्दे लेकर चली थी। शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो। मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर हम शिक्षित होंगे तो अपने समाज को बड़ी ऊंचाइयों तक ले जाएंगे। शिक्षित हम जब होंगे जब हमारे समाज में जो कुरीतियां फैल रही हैं उन्हें हम दूर करेंगे। कुरीतियां दूर जब ही होंगी जब हम सभी साथी मिलकर उन पर गौर और फिक्र करेंगे, क्योंकि ये सभी समाज के जिम्मेदार साथियों की जिम्मेदारी बनती है। समाज हमारा, आपका, सभी का समाज है, क्योंकि हमें उन कुरीतियों को दूर करने के लिए अपने समाज के जिम्मेदार साथियों को पहल करने की कोशिश है। जब हमारे जिम्मेदार साथी कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं होगा कि हमारे समाज में जो बुराई फैल रही है हम उन्हें दूर कर सकेंगे। और संगठित हो, संगठित का मतलब है जब हम संगठित होंगे, एक प्लेटफार्म पर आएंगे तो हम अच्छी से अच्छी, बड़ी से बड़ी लड़ाई जीत सकते हैं मेरे दोस्तों। और जब हम संघर्ष करेंगे, जो हम आठ दस साल से हमारी कमेटी मुस्लिम मलिक तेली समाज समिति जो संघर्ष कर रही है, उस संघर्ष में ये हमारी अभी पंद्रह बीस दिन में दसवीं मीटिंग है और दसवीं मीटिंग में माँ से अल्लाह हमारी छोटी छोटी जो कॉर्नर मीटिंग हो रही है, ये बहुत अच्छी मीटिंग हमारी हो रही है। और जब हम एक महापंचायत करेंगे और उस महापंचायत को भी बहुत जल्दी करेंगे, उस महापंचायत में हम कोशिश करेंगे कि हमारे सभी साथी एक दिन ज़्यादा से ज़्यादा उस पंचायत में पहुँचे, और क्योंकि अभी तो हम सबके राय मशवरे ले रहे हैं, उन्हें नोट करा रहे हैं, वो राय मशवरे जब नोट हो जाएंगे उसके बाद जो महापंचायत होगी उस महापंचायत में हमारे समाज के बड़े बुजुर्ग, हमारे समाज के नौजवान साथी जो भी निर्णय लेंगे वो समाज के लिए मान्य होगा मेरे दोस्तों। क्योंकि मेरे साथियों ने सभी बात अपनी विस्तार पूर्वक कही है, सभी ने अपनी राय रखी है, सभी ने अपने विचार रखे हैं। क्योंकि बोलने में तो मैं बहुत कुछ बोल सकता हूं, कम से कम आधा एक घंटा भी बोल सकता हूं, लेकिन मुझे पता है इस ठंड के टाइम में हमारे सम्मानित साथियों का बहुत बड़ा एहसान और मैं धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इतना कीमती टाइम हमें देकर हमारी बात को सुना। और मैं आपसे अपील करता हूं और मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो हमारी समिति का और हमारे समाज की जो ये पहल चल रही है, जो भी मुद्दे हमारे हैं, जो भी हमारी कुरीतियां हैं, आप हमारे पूरे उत्तर प्रदेश में, दिल्ली में और आसपास के प्रदेशों के लोग ये सोच रहे हैं, जो हमारे व्हाट्सएप और मत, दूसरे मीडिया के तरीके से हमारी बातें वहां तक पहुंच रही हैं, वो सभी साथी इन बातों को गौर से देख रहे हैं और देखकर ये सोच रहे हैं कि मेरठ वाले क्या क्रांति लाते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी मेरठ ही जनपद से शुरू हुई थी और ये मलिक मुस्लिम तेली समाज के जो लोग हैं मेरठ से ऐसी क्रांति लाएंगे इंशाअल्लाह। अगर बिगाड़ हमने करा है तो सुधार भी हम ही करेंगे मेरे दोस्तों। और इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। खुदा हाफिज।